कैसे हैं आप सब मैं आपका मेंटर अब फिर से आपके सामने में पुस्पित हो गया हूँ लेर्णिंग इस पिदाउट रूस के एक नए और प्रेश सेशन के साथ इस सेशन में आगे बढ़ने और कुछ कहने से पहले आप सबों को नवरात्र प्रारंभ की धेर सारी सुख कामना है मैं एक बात आप सब बच्चों से बिशेश करके उनको जिनकी आगे एक्जामेरिशन होने वाली है आप बिलकुल भक्ती में लीन हों मा देवी सक्ती की अराधना जरूर करें लेकिन साथ साथ में अपनी पढ़ाई को बिना बाधित कियो हुए इसे जारी रखें क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है और तभी जो बिद्या की देवी है जो सक्ती की देवी है उनके कृपा आप पर होगी क्योंकि सबसे पहले आपको अपना कर्म करना होता है अपनी महनत करनी होती है तो किसी भी तरीके से जो चल रहा था उसमें इस त्योहार की वज़े से बाधा नहीं पहुँचनी चाहिए मैं यहाँ पर बिलकुल यह नहीं कह रहा हूँ कि आपको भक्ती, अराधना, पूजा, पाठ यह नहीं करनी है बिलकुल आप करें और करना भी चाहिए लेकिन उस वज़े से आपकी पढ़ाई बाधित नहीं होनी चाहिए वो इदम जोर सोर से चलती रहनी चाहिए आज का एसेशन आप सभी बच्चों के लिए उसी एक्जामिनेशन के पॉइंट औव यू से एरर स्पॉर्टिंग पर आधारित है और इसे एरर स्पॉर्टिंग के लिए रखा गया है यहाँ पर जो कोशन है यह विसेश करके आपके IVPSPO की जो प्री होने वाली है वहाँ ऐसे सवाल पूछे जाएंगे एरर जो परमपरागत तरीका है वही यहाँ पर है कि आप बहुत माहिर हैं जान रहे हैं फिर भी आपसे गलती हो जाए और आप समय सिमा के अंदर ना बना पाएं तो इन सबसे परेशान नहीं होना है अभ्यास करके एक पॉफेक्ट लेबल तक पहुँचना है और ये जो सेशन्स आते हैं ये बस उसी के लिए आते हैं कि आपकी परेशानी में थोड़ी बहुत भी सही लेकिन कम जरूर कर सको तो चले यहाँ पर बिना समय गवाए हुए सेशन की सुरुवात करते हैं नोटबुक और पेल लेकर के तयार हो जाए देखते हैं कि इस सेशन में कौनकों से कुशन लाए गए हैं और आप बिसेस करके इसमें कितने अंक लापाते हैं चले देखाज़ आईए मास्केशन की सुरुवात करते हैं और बारी बारी से इस error spotting की सुरुशन में लाए गए कुशन को आपके सामने रखते हैं आप इसे समय सीमा के अंदर बनाईए और सबसे जो एहम है explanation को जरूर गौर से सुनिएगा क्योंकि ये बहुत जरूरी है समझना कि आपने जो सोचकर बनाया वो सही था या गलत था क्योंकि देखिए explanation अगर आपके पास है तो sentence improvement हो या phrase replacement हो इसमें कहीं ने कहीं वो मदद कर देता है साथ में जो explanation है एक प्रकार के review का काम करता है तो बहुत जरूरी है कि आप explanation को ध्यान से सुने चाहे आपका बनाया गया answer सही हो या गलत हो दोनों परिस्तिती में आपको वीडियो भगाने की जरूरत नहीं है वीडियो वैसे भी मैं छोटे रखता हूँ सुरू से अंतक इस पर बने रही है session को शुरू करेंगे लेकिन उससे पहले जो लोग इस चानल को subscribe कर लिजे बेला के जरूर प्रिस कीजगा ताकि आज अप्लोड कीगे वीडियो से नहीं आपको मिले और आपका कोई भी session मिस ना हो like और share करने में कंजूसी नहीं कीजगा चले जैसा कि आपको पता है कि session की सुरुवात हम एक welcome code से करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो हमारा आज का है ये अबराहम लिंकन के द्वारा कहा गया है और आपको पता होना चाहिए कि ये खुद भी एक मिशाल है लोग मेहनत करते हैं हार जाते हैं हतों साइथ हो जाते हैं और अगला अगली बार मेहनत करने से डड़ते हैं देखिए अबराहम लिंकन महोदय के जीवन में ऐसा रहा कि इन्होंने जीवन में कभी भी जीत नहीं देखिए और इनकी पहली जीत थी वो अमेरिका के राष्टपती बने तो सिंपल है कि आपको मेहनत करनी चाहिए बिना फल की चिंता किये हुए देखिए आप हारो या जीतो लेकिन उस सफर में जो आपका अनुभव होगा न वो अनमोल है इसलिए कभी भी मेहनत करने से बीछे नहीं हटना चाहिए सपने देखने से पीछे नहीं हटना चाहिए उसको देखिए और पूरा करने की भरसक कोसिस कीजिए इनका जो line है कहा है इन्होंने कि the best way to predict the future is to create it मतलब है कि future को predict करने का सबसे बहतर तरीका है इसे create करें बिल्कुल ये सब हमारे हाथ में हैं हम मेहनत करेंगे तो बिल्कुल जीतेंगे और जीत हमारी होगी इसी उम्मीद पर दुनिया चलती है और बिल्कुल जो मेहनत करने वाले लोग है बहुत सारे उधारन है और आजकल सबसे बहतरीन उधारन Elon Musk मोदे का है आप उनके बारे में जानेंगे तो रोंग्टे घरे हो जाएंगे कभी रहा ऐसे आपने पढ़ा भी होगा आप Google कर सकते हैं ऐसा कभी रहा तो मैं उनकी बात आपके सामने रखूंगा तो simple सा है कि ध्यान रखेगा the best way to predict the future is to create it चले आजके session का जो पहला सवाल है वो आपके सामने हम लाते हैं लेकिन उसे पहले हम समय की विवस्था कर दें आपके लिए जिहा यहाँ पर हम समय की विवस्था कर लें 30 seconds चले session की सुरुवात करते हैं चले टाइम जाप यहाँ पर देखिये पहला सवाल क्या कह रहा है कि इंडिया एस मेड इट क्लिर टू दे उनाइटे स्टेट्स देट अब यहाँ पर देखिये आपको लगाना पड़ेगा इसमें यहाँ एक अबजेक्ट यहाँ पर अगर आप ऐड करेंगे यह color ठीक से दीख नहीं रहा है, अगर हम यहां पर इसको, इसके साथ it add करें, यहां पर तब यह बहतर होगा, equating it, यहां पर क्या लिखना पड़ेगा, equating के बाद मुझे it लगाना पड़ेगा, तब जाकर के यह मेरा sentence सही होगा, equating it with China, मुझे बताईगा जरूर कि किसको equating it with China on the basis of reversing trend this year, और इसलिए इस सवाल का जो जवाब है, इसका जो answer है, वो हो जाएगा आपका C, यहां पर क्या करेंगे हम, equating के बाद add करेंगे it, चले, अगला सवाल आपका समय सुरू होता है अब, चले, समय समाप्त हुआ, अब यहां पर जो सवाल है, कह रहा है कि there has, there has for long been attempts, है ना, यह जो attempts है, इसको देखिए, और यह जो there है, इसको देखिए, मैंने आपको dummy subject के बारे में बताया था, इसमें पिछले दिन भी मैंने इस पर बात की थी, dummy subjects, यानि कि there की बात की थी मैंने और वहां लिखा था, कि there is a king, और फिर बताया था, कि अगला जैसा होता है, उसी के हिसाब से there are kings, इसकी जानकारी मैंने आपको दी थी, यहाँ पर जो attempts लगा हुआ है, इसलिए यहाँ has नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, have, कि there have for long been attempts by vested interest to drill down a sense of trepidation among Indian Muslim, that they will have an insecure and anxious existence if the Hindu majority adopts a majoritarian view, अब यहाँ पर जो है, मेरा पहला ही दिग गया, यहाँ has नहीं होना चाहिए, क्योंकि there, यानि कि dummy subject का लगा हुआ है, और इसलिए इस सवाल का जो जवाब है, वो है आपका A, हमको हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए, कई जगहों पर यह सवाल पूछाएता है, साथ में इसको mix करके भी पूछ देते हैं कई बार, मतलब NPN के साथ इसको रख देगा, या किसी और के साथ रख देगा, तो वहाँ पर आपको सचेत होनी की ज़ुरत है, इन सब सवाल में कुछ नहीं है, मुफ्त का नंबर है, बस आपकी जग रूपता, मुझे बताइए कि क्या आपका ये गलत हुआ, या आप सही थे, चले, अगला सवाल और आपका समय सुरूरता है अब, चले, इस कोशन का भी समय समाब्त हुआ, और ये कोशन बड़ा ही आसान है, और ये सवाल है, प्रोनाउन पराधारित, जिन बच्चों ने भी पढ़ा है, जानकारी है, वो आप इसको बनाए होंगे, कह रहा है, अब देखिए, ये जो आर है, माई है, ये सारे जो है, पॉजिसिव एड्जेक्टिव है, इसमें आर भी होगा, और सारे भी होँगे, इट इसी लगा लिजिए इसके आगे, पॉजिसिव एड्जेक्टिव है, ठीक है, इनके साथ क्या चाहिए, positive adjective है, इनके साथ एक noun चाहिए, ठीक है, यहाँ पर हमको our के साथ, our friend, our country, our brother, our sister, ऐसे, brother, sisters, यहाँपर add करना पड़ेगा, अगर हम वो नहीं करते, तो इसकी जगह पर हम इसका pronoun वाला form ours कर देंगे, तो हो जाएगा कि for passive ethnesia to be seriously considered as an option in country like ours, और और यह जो है ours, यहाँ पर देखिए, ours, hers, hers, theirs, यह सारे इस तरह के जो s लगे हुए होते हैं, yours, यह सभी pronoun में होते हैं, it is c लिख लीजेगा इसके साथ, यह सभी pronoun होते हैं, इसको हम अकेले लिख सकते हैं, mine, यह उसमें आता है, simple सा ध्यान रखना है, कि जिसमें s लगा हुआ नहीं है, उसके आगे हमें noun लगाना पड़ता है, और यहाँ पर noun लिखा नहीं गया है, आगे कह रहा है कि we need to keep in mind the words of Immanuel Kant, which form the basis of medical ethics, अब simple सा है, यहाँ पर country like ours होना चाहिए, और इसलिए इस सवाल का जो जवाब है, इसका जो answer है, वो है आपका B, आर और आर्स में यही अंतर है, कि आर एक adjective की तरह काम करता है, उसके आगे एक noun चाहिए, और आर्स pronoun है, आप लिख सकते हैं, हम लोग बोलचल में use करते हैं, I'm all yours, चले, अगला सवाल, समय सुरू होता है, अब, Time's up, ृ, चले, देखे, किया किया रहा है, तै इस सथानी है, coisa चले, आपके क्या है, पर आए, से पहले, से पहले हैं, और में हम एक भालम में अनपट, आज बाज बगल क्या बज्ए सनवर्ब्णों! कोई भी गलती नहीं है इसका जो आंसर है वो है अप्सन नमबर ई देखे जहां कई भी लिखा हुआ है कि अब ही भी आपको डर लगता है नो एरर टिक करने में देखे समझदारी और खुद पर भरुसा बिलकुल आप नो एरर टिक कर सकते हैं हो सकता है अभ्यास के दौरान गलती हो जाए लेकिन यही गलती दीरे दीरे दीर हिम्मत देगा और आपका नो एरर वाला भी सही होना सुरू होगा चले अगला सवाल और आपका समय सुरू होता है अब देखे इस सवाल का एक्स्प्लानेशन देने से पहले ही मैं क्या दू कि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों की गलती यहां पर हो गई होगी आप मुझे लिख कर बताना कि क्या आपका यह सही हुआ देखे का उपर यहां देखे क्या कह रहा है ग्रामेटिकल और आइ यह स्पेलिंग गलत है इसमें होना चाहिए M E D A L I S T यहां जो दो L है उसमें से एक ही होना चाहिए और इसलिए यहां पर गलती है और इसलिए error A है कह रहा है कि I have tested positive for using banned drugs at the Kelo India School Games and under 17 event aimed at strengthening the grassroots बिल्कुल बाकी और हिस्सों में कहीं गलती नहीं है इसलिए जिसका answer है वो है आपका A यहां पर spelling में एक गलती है कि यहां पर एक L की जगा पर दो L दिया हुआ है और मुझे बताएगा कि क्या इस तरह की गलती आपसे हो जाती है क्या आपका यह answer सही रहा या नहीं रहा नहीं रहा नहीं नहीं पर बिल्कुल ऐसा नहीं कूंगा पूछा जाता है इसलिए मैंने इसको सामिल किया यह नजर में आ गया मुझे तो लगा कि एक बार डाला जाए कि क्या आप पढ़ते हैं जब तो गौर करते हैं पर या नहीं चले अगला सवाल और आपका समय सुरू होता है अब चले समय समाप्त हो गया यहाँ पर मुझे लगता है आसानी से आप लोगों ने बना दिया होगा यहाँ जब आप कह रहा है कि अब देखिए बहु बिवाह को कहते हैं पॉलिगयमी ना बहु पतनी बहु सारी पतनिया जो रख सकते हैं ठीक है वाइब निकाह हलाला दील्स इन अब यहीं पर गलती है देखिएगा डील इन इसका होता है आप सब जो कॉमन याद करते हैं डील इन सम्थिंग ठीक है और आप याद करते हैं डील विद समवन है ना डील विद समवन यह दो यूज करते हैं तो आपको यह लगा होगा कि ठीक ही है देखिए डील विद का एक और यूज है जो कि आपको जानना to tackle a situation or a challenge मतलब है किसी चुनौती को tackle करने के लिए भी हम deal with का इस्तमाल करते हैं यहाँ जो deal in है यह किसी website में किसी activity में to engage in an activity or business इस sense में उसका इस्तमाल करते हैं किस इसमाल करते हैं to engage in an activity or business ठीक है इस sense में इस्तमाल होता है लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं है कि deal in लगाया जाए इसलिए यहाँ पर with वाला होना चाहिए क्यों किया रहा to tackle a situation or a challenge इसलिए यहाँ पर in नहीं इसको हटा करके हम इसकी जगा पर क्या use करेंगे with use करेंगे और इसी लिए इस सवाल का जो जवाब है इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका भी देखिए यह कहना गलत नहीं है यहाँ पर मैं यह इस बात को बिलकुल नहीं गलत कहूंगा कि यह गलत कहा गया कि भया deal in something and deal with someone वो सही है लेकिन deal with का एक और use है कि deal with का मतलब होता है to tackle a situation or a challenge तो उस अर्थ में यहाँ पर in लिखना गलत है इस जगह पर हम with का प्रियोग करेंगे हो जाएगा while polygamy allows a Muslim man to have four wives Nikah Halala deals with the process in which a Muslim woman in order to remarry her former husband has to marry a different person and get divorced from him तब जाकर case ही होगा यहाँ पर होगा deal with चले अगला सवाल और आपका समय सुरू होता है अब समय समाप्त हो गया बड़ा ही आसान सा सवाल है यह इस सवाल में आपको कहीं भी परिशानी नहीं दिखेगी जहां देखे क्या कह रहा है इसके बीच में होना अची एडवर्ब इसका प्रियोक करेंगे इस सवाल का जो जबाब है वो है आपका बी क्या करना है को कर देना है चले अगला सवाल और आपका समय सुरू होता है अब time's up चले क्या कहरा देखिये with less than a week left for the implementation of the much delayed evay bill across the country tax officials and businesses seem to be well prepared this time around इसमें कहीं पर भी कोई गलती नहीं है with less than a week left for the implementation of much delayed evay bill across the country tax officials and businesses seem देखिये यहां पर भी ठीक है to be well prepared यहां पर भी ठीक है बी प्लस पासपर लगाए इसलिए कोई गलती नहीं है इसमें और इसलिए इसका जो आंसर है वो है no error and the option is इभी आसानी से अब बन जाता है सवाल मैं तो यही कहूँगा मुझे याद है इरफान ने कहा था कि हिमत नहीं होती है no error करने की हिमत तब होगी जब अंदर हिमत जुड़ जाएगा और यह तब होगा जब आपका confidence बढ़ जाएगा आपके पास बहुत सारे concepts होंगे और जब आप उसको देखेंगे और यह detect कर पाएंगे कि जो sentences का हिस्सा है वो grammatically सही लिखा गया है तो स्वतह आप no error मार्क करेंगे चले अगला सवाल और आपका समय सुरू होता है एक मिनट एक मिनट एक मिनट यहाँ पर जो है देखिए मैं यहाँ पर सुधार दे रहा हूँ इसमें एक printing mistake है नजर आ गया मुझे यहाँ पर text होना चाहिए चले अब बना यह सवाल को आपका समय सुरू होता है अब चले समय समाप्त हो गया अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि even as the supreme court takes stock of the situation voters need यहाँ पर भी ठीक है to be aware of the shadow role of the money power अब देखिए एक तो इसमें shadow इसको जानिए यह shadow या तो verb की तरह इस्तमाल होता है या noun की तरह या noun की तरह और यहाँ पर the role मेरा जो है वो लिखा हुआ यह मेरा noun है आर्टिकल के साथ लगाए गया है इसको अगर हम adjective कर दें shadowy है ना s-h-a-d-o-w-y तब यह adjective की तरह काम करेगा और तब जाकर के अगर आप इसको करें तो यहाँ पर कर देंगे इसको shadowy इस तरीके से लिखना गलत है shadow role नहीं होगा क्या होना चाहिए shadowy क्योंकि देखिए the के साथ तो यह role लगा हुआ यहाँ पर बीच में इसमें लगाया एक adjective तो adjective लगना चाहिए ना यहाँ पर shadow जो है वो verb और noun की तरह इस्तमाल होता है तो यह नहीं होगा यहाँ पर होना चाहिए shadowy even as the supreme court takes stock of the situation voters need to be aware of the shadowy role of the money power as they exercise their franchising तब जाकर के यह सही हो जाएगा क्या करना है हमको इस shadow को shadowy यानि कि जो verb और noun का format है उसको मुझे adjective में change करना होगा और इसी लिए इस सवाल का जो जवाब है वो है आपका c क्या करना है shadow को shadowy करना है shadow या तो verb होता है या noun होता है तो noun के तोर पर तो fit better है लेकिन वो अगले वाले को qualify नहीं कर पाएगा इसलिए मुझे उसको adjective बनाना पड़ेगा चले सेशन का आखरी सवाल का समय सुरू होता है अब चले इस कोशन का भी समय समाप्त हुआ देखे इस सवाल पर explanation देने से पहले जिसा कि आपको पता है कि मैं बार-बार कहता हूँ और बहुत सारे सिक्चक जो है वो यह कहते कि newspaper पढ़िये बहुत सारे चीज़े देखने में लंबा लग रहे है सवाल को पढ़िये expansion in power generation in India has been large on the back of state financing almost all coal power plants in India are constructed through massive debt financing from state owned banks regardless of whether the promoter is a state owned enterprise or private company देखे अगर आप पढ़ेंगे ना तो आप जानते हैं कि adverb जो है वो आपको qualify कर सकता है phrase को qualify करता है adjective को qualify करता है यहां पर देखें कि expansion in power generation in India has been largely यहां होना चाहिए largely on the back of state financing तब जाकर क्या होगा has been largely on the back of state financing तब जाकर के सही होगा तो यहां पर मुझे b number में large को largely में change करना होगा तब जाकर के sentence मेरा सही होगा और इसी लिए इस सवाल का जो जवाब है इसका जो answer है वो है b देखें यह सबसे पहले तो knowledge की बात है adverb की जानकारी आपको होनी चाहिए ऐसे भी अगर आपको नहीं है लेकिन फिर भी आप regular newspaper पढ़ते हैं तो जो एक तरीका होता है न पढ़ते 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 आप अभ्यस्त जाते यहाँ पर क्या होना चाहिए हो सुनके भी जो बहुत सारे बच्चे कहते है सुनने में ठीक नहीं लगा इसलिए वहाँ पर लार्ज को हम लार्जली करेंगे और sentence मेरा सही हो जाएगा चले उमीद करते हैं कि आपने इसमें अच्छा score किया होगा और आपको मजा आया होगा आप सब अपने score मुझे नीचे लिख करके बताएंगे ज़रूर क्या परिशानी हुई क्या दिक्कत होती है अब भी error बनाने में मैं विसेस करके मैं वैसे बच्चों को कह रहा हूँ जिनकी आगे preliminary test है IBPSPO की तो वो मुझे अब बता सकते हैं मैं कोसिस करूँगा कि उनके लिए कुछ निदान ले करके आ सकूँ ताकि ये समस्या फिर SBI तक न चली जाए अभी मैं समय है इन दिनों मैं वीडियोज लाता रहूँगा जैसा मैंने कहा है मैं कोसिस कर रहा हूँ कि मैं उसे पूरा कर पाऊं और अभी ये निरंदरता बनी हुई है और दुर्गा मा की करपा से ये निरंदरता बनी रहेगी बस मैं इतना चाहता हूँ कि आपको अगर कोई समस्या है तो आप मुझे लिख करके बताईए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा आपसे लाइक कर दे अगर अपने चानल सब्स्क्राइब निक्या है प्लीज सब्स्क्राइब कर लिजे बिला के जो प्रिस कीजगा ताकि याँ सब्लोड की गए वीडियो सब्सक्राइब आपको मिले किसी भी वजय से आपकी पढ़ाई रुखनी नहीं चाहिए लेर्निंग्रिस प्ताव टूस के से से विश्ज बीके सिंग सानिग आप टीप डिडिंग टीप प्राक्टिसिंग थैंक यू गट ब्लेस यू